अपनी पत्नी शांता के साथ मुनि ऋष्यशृंग भी अंगदेश को लौट गए और बुद्धिमान राजा दशरथ अपने सेवकों के साथ कुछ दूर उनके साथ गए। इस प्रकार सारे अतिथियों को विदा करने के पश्चात महाराजा दशरथ अपने मन में हर्षित होते हुए पुत्रोत्पत्ति के लिए प्रतीक्षा करने लगे। इस प्रकार यज्ञ समाप्त होने के छह ऋतु यानी बारह महीनों के पश्चात चैत्र मास के नवमी के दिन, शुक्ल पक्ष के नवमी तिथि के दिन पुनर्वसु नक्षत्र जो कर्क लग्न में था, पाँच ग्रह उच्च स्थिति में थे, सूर्य, मंगल, शनि, गुरु एवं शुक्र, और बृहस्पति ग्रह चंद्रमा के लग्न में थे। इस शुभ दिन और शुभ लग्न और शुभ नक्षत्र में कौसल्या देवी ने दिव्य लक्षणों से युक्त जगन्नाथ भगवान श्री राम को जन्म दिया। जय श्री राम। श्री राम जय राम जय जय राम।